अगर देखेंगे इस प्रक्रण की सबसे ज़्यादा मैं जिसको विवादास पद रिपोर्ट मानता हूँ वह सब परिक्षन रिपोर्ट इस रिपोर्ट पर आप द्रस्टी पात करेंगे तो दिनांक नौ आप कहां से पता रहे हैं जिसको प्रक्रण की पोस्ट मार्टम दिनांक नौ चार दोहजार इकीस को टीन डॉक्टरों की टीम द्वारा रात साड़े ग्यारा बज़े की है लौट्शिप इस पहला प्रश्ण नौता है माननी न्याले के समक्ष ये बात नहीं बता पाया कि आपको रात साड़े ग्यारा बज़े जहां पर परियाप्त रौश्णी और परियाप्त प्रकाश की व्यवस्ताव लब्द नहीं थी बिना किसी मजिस्ट्रेट की परमीशन लिए आपने उसमार्टम रिपोर् का तीसा नंबर का जो पेज है उस पर आपका ध्यान आकरश कराना चाहूंगा ये लिखते हैं कॉलम नंबर 11 में बाहरी और भीतरी जनेनेंद्री है उसमें ये अलग स्याई से निकते हैं NAD जिसका अगर मानी न्याले के समक्ष मैं अर्थिस्पस्ट करता हूं तो वह लिख रात 11.30 बज़े पोस्ट मार्टम हो रहा है लेकिन मैं मानी न्याले का ध्यान बिनम्रता पूर्व काकरश्ट कराना चाहूंगा सर संगीता युदनाती की जपती पर आप दस्टिपात करते हैं तो देखेंगे कि ये पोस्ट मार्टम के पहले दोबार तीन बचकर 50 मिट पर किसको तीन बच के तीस निट पर ही वेजारिनल साइट प्रेपेर कर रहे हैं सर लेकिन कॉलम नंबर 13 में आप देखेंगे कॉलम नंबर 13 में नमूना सील की जगे संगीता अंकित है लेकिन थाने की सील नहीं लगी हुई है माननी नियाले से मैं बिनम्रता पूर्व का अगर प्लाइब करना चाहूंगा मेरा निवेदा ने सब्सक्राइब करें पहली चीज यह जो मैंने तयारी की धोड़ी सी डॉक्तर पारिक और मोधी हैं इनके मुताबिक जब इन्होंने अपनी किताब लिखी ते जिस पर यह डॉक्तर सबढाई करते हैं इनमें ने लिखा था कि शुक्र के दब्बों की परिक्षा यह बताते हैं कि इसको शुक्राणू कहते हैं इसकी उपस्तिती जानना कोई सरलकारी नहीं है इसके विरोधी तत्यों जैसे कपड़ों का प्रकार पुराना पन और प्रयोक शाला में पहुशने तक वे धब्बे किन परिस्तितों से गु करें विजानल स्राइट प्रिपेर करते हैं इस चीज का मेरी बात से रिलेवेंसी इस बात पर है मानी ने आले से मेरा विनम्रता पूरों का अगरा है सर कि जो महिला 100% जल चुकी हो आप उसके योनी मार्क से शुक्राणू कैसे प्राप्ट कर पाएंगे जब की जो स्पर्म होते हैं वो मतलब दाहा की पत्वी बहुत जारा सैंसेटिव होते हैं और जब कोई महिला 100% ही जल चुकी हो तो ऐसी दशा में प्रथम दश्टिया ये ब्रहम और प्रथम दश्टिया संदे उत्पन होता है कि जलने के बाद किसी भी महिला की बजारिनल को यार नहीं की जा सकती से मेरा दूसरा बहुत बड़ा निवेदन है अभी मैं एक लेटेस्ट जज्जमेंट था जिसमें शरत बिर्थी चंद का हवाला हुआ था और एक हवाला आया था सर इसमें माननी उचितम न्याले ने कहा है कि माननी न्याले के समक्ष आप कोई भी प्रक्राण पेश करते हैं जिसमें आप परिस्थिती जन्ने साक्षों की बात करते हैं तो माननी न्याले के समक्ष अभियोजन को यह स्पस्तूर से तोर पर बताना पड़ेगा कि केवल आप आप उसको अभ्यूक्त साबित नहीं कर सकते जब तक कि आपके पास चेन बाई चेन गड़ी बाई गड़ी और साक्ष बाई साक्ष मानने नियाले के समख संदे से परी कोई चीज प्रमानित नहीं होती है लौट्शिप की किसी तरह की प्रकृति का मामला था हेमंत वर्सेस स्टेट ऑफ मध्यप्रदेश और माननी उच्छतम नियाले ने अभी रभी कुमार राहुल वाला केस था जी सर यह वाली कॉपी सर्क प्रमानी नियाले से निवेदन करना चाहूंगा कि इस प्रक्रम में मान इसमें माननी उच्छतम नियाले ने डियने प्रोफालिंग को पेज नंबर 138 से डिसकस करना शुरू किया था और उसमें उन्होंने डियने प्रोफालिंग पद्धिति के बारे में बताया था यह कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन डियने को करने के लिए और माननी नियाले के समख्ष डियने की सत्यता को प्रामाणित करने के लिए इसकी आपको सबसे पहले यह बताना पड़ेगा कि जो नमून है उसको विदीवत संरक्षित किया गया उसको विदीवत लैब तक पहुंचाया गया क्योंकि डियने के ऐसे अडू होते हैं जो शरीद के किस प्रक्रण प्रस्तूत किया है उसमें भी पाच महा के विलंब के बाद यह जो सेंपल था पहुंचाए गया लॉट्शिप इस प्रक्रण में ना तो कोई सील बंद लिफाफ है और आफ्टर मदलब चार महा के बाद सर यह इसकी DNA सेंपलिंग कराते हैं यह इसकी रिपोर्ट आ आने तक यह कहां इस स्लाइड को रखे रहा है बिना सील बंद नमूने को ठाने में रखा रहा रहा आने में जब आप रखे रहते हो तो नमूने से छेडशार करने की आशंका से इंकार नहीं किया रहा सकता और लॉट्शिप इस प्रक्रण की सबसे बड़ी चीज़े आती ह कि जब यह वैजारेण स्लाइड और स्वैब बताते हैं जबकि मैंने मानी नियालेग को पूर में निवेदन कर बताये था कि इन्होंने केवल स्वैड परिपेर की थी स्वैड नहीं बनाया था सब्रे सर यह स्वैड इनको कहां से प्राफ्थ होगे अतरिक इसका मतलब यह क आपिद्क जोटा पचाने के आश्चा से इन्हों Lucy इसके बाद कि यह जाच होती है फिर है कि सर आपने तो अब धुर्ड निकाल लिए लेकिन इसके पहले तक हमको फशाने की संपूर कारेवाई अभियोजन के द्वारा सुनिशित कर लिए अभी तो मैं माननी नहीं के समख्षित नहीं किया गया डॉक्टर आएगा डॉक्टर से पूछेंगे और आप उससे पूछेंगे डॉक्टर से पूछेंगे यह बनाई जा सकती है कि नहीं बनाई जा सकती है इस बाते तो आप घटना बताते हैं साब वियोजनी घटना बता रहा है जिस दिनांकी घटना बता रहा है यह बता रहा है सर मैं मानी नहाले से निविदन करना चाहूंगा मानी नहाले अपने सुष्थाफिश सिध्धानतों पर बताया है कि जब आप कहते हैं तो संदे से परे प्रकरण को मानी नहाले के समख श्रस्तुत कीजिए यह प्रफिरम दस्ट्या की बात कर रहा हैं सर आप बता रहे हैं कि जो अप्रेल 2021 जिस समय पूरा लॉकडाउन लगा हुआ था उस दिन आप लॉकडाउन के समय में घर में लड़की को अकीला छोड़कर कह नहीं जाते हैं जब लॉकडाउन लगा हुआ ऐसी दर्शा में कोई किसी वेक्टी को अकीला नहीं छोड़ेगा लेकिन तीसरी बात मेरा मानी नियाले से सिर्फ एक बात कहनी है कि जाओ कि आस पो स्मार्टम रिपोर्ट आ गई आपने फैबरिकेटेट स्टोरी बनाती अपना जीवन ही आपन करता है उसको जिन आधारों पर मानी नियाले के समक्ष उसका प्रस्टूट किया गया है वह रहम के अधार पर और इस सदभाविक आधार पर कि इसको लगबग लगबग एक वर्ष हो गया है ऐसी दशा में भी हम शायद मानी नियाले से रहम की पात् और यह बंद किसे हो गया था अपने बंद किया था अभी मैंने उनके बंद किसे हो गया था मैं मानी ने से एक बात और कहना चाहूंगा मानी ने अलेक्सर ही कहते हैं कि किसी भी जमानत को देखते हुए ग्रेविटी और अफेंस साक्ष को टैंपर करने की इस्तिति और जैसा भी प्रॉसिक्यूशन ने कहा है सर डॉक्टर और पुलिस तो हमारी जद्में नहीं है और ज कि राज़ गुपता जनवरी 2020 में टांस क के पहले मुझे सिवानी आहा के एवं सिवानी की मान इस पहले कर देवरानी दाई मेला फ़ें लेकर गया था कक्षा 11 में प्राची की एड्मिशन ले ली थी, मैं प्राची वा सिवानी आएके तीनों अच्छे दोस्ते, सिवानी कक्षा 11 में बताती थी कि राजा गुपता से उसका प्रेम संबन्द हो गया है, राजा गुपता साधी करेगा, दिनांग साथ, चार दोजार एक्रिप को, ह उसने बताया कि राजा गुपता ने मुझे से प्रेम संबन्द है, और उसने साथ में गलत काम भी किया है, लेकिन अब साधी से मना कर रहा है, दिनांग 84-2021 को, फिर सिवानी दस बजे रोजाना की तरह कोचिंग में आई थी, और वहा काफी दुखी थी, अब मैंने उससे प सिवानी अपने घर चली गई, फिर साम को 6 वजे कोचिंग वाले सरीफ सर ने मुझे फोन करके बताया कि सिवानी जलकर मर गई है, मैंने सिवानी और राजा गुपता के प्रेम संबन्द की बात पहले बै के कारण किसी को नहीं बताई थी, और पहले पुलिस वालों ने भी पुस्ताज नहीं किये थे और जब फुलिस वालों ने मुझे से पुस्ताज किये, मैंने सिवानी और राजा गुपता के प्रेम संबन्द की बात बताई थी, इसी प्रकार सर राची का स्टेट्मेंट है, लगकी तो माइनर है ना, अंधरा साल की सा, और डी एने कर्न उने पुलिए रजच स्टेट्व और ऑने आटेड लुपता इस रिपन ऴेल प्रेम स्टेटिए न ग्यरा प्लिकी तर दुझे अगूरा इस फ्रेम स्टेटिवान उन्धर्ट किये, इस ट्रेम नवर्ट धिसंग प्रेम स्टवशब की लिवान पुलिवाज यवानने within bracket 3, 376 within bracket 2, another bracket small j, 376 within bracket 2, another bracket small n of the Indian Penal Code, section 5, 6 of POXO F, section 3 1 W 2 and 3 2 V, 3 2 5 of Schedule Caste and Schedule Tribes Prevention of Atrocities Act, full stop. It is submitted that applicant is in custody since 19-2011. Next firm, Shepu Sharma submits that the whole story of the prosecution is full of improbabilities, full stop. He submits that postpartum was conducted at 11.30 p.m. which is not permissible without taking consent of the concerned magistrate, full stop. It is further submitted that there is a mention of preparation of a vaginal slide in the postpartum report but vaginal slide was seized at 3.30 p was prepared at 3.30 p.m. as is available as is evident from the memorandum prepared in support of preparation of such vaginal slide. Full stop. Shepu Sharma further submits that the vaginal slide was kept in open for a long period of of 5 months in as much as DNA report is dated means now 2015. Full stop. He alleges that this sample was lying with the concerned police station and was not forwarded to the concerned laboratory. Full stop. He further submits that when the diseased died of burn injuries which have been certified to be and sent sent percent by the concerned doctor then with the concerned team of doctors which conducted postpartum then there was no possibility of survival of DNA material in the sperm which has been allegedly matched with the blood sample of the present applicant. Full stop. Shepu Sharma also raises a doubt over the efficacy of sampling methodology and relying on the judgment of supreme court in criminal appeal number 611 of 2022 Rahul versus state of Delhi ministry of home affairs and another and other connected criminal appeal number 612-613 of 2022 Rahul versus state of nct of Delhi with criminal appeal numbers 614-615 of 2022 Vinod alias shotu versus the state government of nct of Delhi home affairs it is submitted that that complete sampling technology sampling methodology has been discussed in para 31 of the said order full stop honorable supreme court has exhaustively quoted relevant paragraphs from the judgment of from another judgment of supreme court in manoj and others versus state of madhya pradesh bracket 2022 bracket close scc online sc 677 and reading this that is submitted that there is neither all adherence of the protocol for taking samples for dna testing not there is any material to point out guilt of the present applicant full stop it is submitted that present applicant is a self-employed person he is young is a youth of aged about 21 22 years he be enlarged on base next prayer shree ajay kumar tamirka learned panel lawyer for the state summit that statements of two of the friends of the disease shivani are available on record namely prachi and archita archita who have expressed in their statements that the disease was having a filial relationship with the present applicant who was a auto who was driving auto at the relevant point of time which they used to engage to travel up to their school next it is submitted that disease had confided in them that he had established physical relationship with her and thereafter refused to marry her full stop they submitted that all these facts require detailed elaboration and evidence of these witnesses namely archita and prachi is vital to the case of the prosecution and if present applicant is enlarged on bail then he will try to temper with the evidence next vera it is further submitted that all the arguments raised by learned counsel for the applicant shripu sharma are matter of evidence and they cannot be decided at the time of deciding this bail application next after hearing learned counsel for the parties and going through the record it is evident that first bail application was dismissed due to so finding of the concerned sfsl laboratory that dna material found on the vaginal slide smashes matches with with dna material collected with selected from the present applicant full stop there is no change of circumstance though shri piush sharma has vehemently argued and has tried to raise the doubt about the efficacy of the sampling procedure full stop however this efficacy of sampling procedure can be tested before the trial court and not in an bail application therefore for the present taking this fact into consideration that disease was a minor aged about 15 years there is evidence of establishment of physical relationship which has been confirmed in the form of dna report comma it cannot be said that applicant is not guilty or prima facie not guilty of the offenses charged with full stop application fails and is dismissed